आज हम लोग देखने वाले हैं Simple Present Tense का इंट्रोगेटिव सेंटेंस। इससे पहले हम लोगों ने अफर्मेटिव और निगेटिव देख लिया हुआ है, तो चलिए इंट्रोगेटिव भी देख लेते हैं। इंट्रोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक वाक्य और इसको यस नो क्वेश्चन के नाम से भी जाना जाता है। यस नो क्वेश्चन क्यों बोलते हैं मैं आपको वीडियो में जरूर बताऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग इसका फॉर्मूला यानी स्ट्रक्चर के बारे में जानते हैं कि हम लोग हिंदी से इंग्लिश कैसे ट्रांसलेट करेंगे, इसका फॉर्मूला क्या होता है। तो देखिए फॉर्मूला इसका जो होता है वो होता है सबसे पहले डू लगाते हैं या फिर डज। डू या डज में से किसी एक का प्रयोग करते हैं, फिर आपका सब्जेक्ट और फिर आपका we one और फिर आपको ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क आता है। तो यहाँ पे गौर करने वाला बात यह है कि यहाँ पे हमेशा we one का ही प्रयोग करते हैं, इंट्रोगेटिव में हमेशा we one का ही प्रयोग करते हैं। लेकिन अफर्मेटिव में हम लोगों ने देखा था कभी we one लगा देते थे, कभी वी फाइव लगा देते थे। We one होता है आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और वी फाइव क्या होता है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म होता है। मैंने आपको अच्छे से बता रखा है, ये तो समझ में आ गया। और मैंने आपको ये भी बता दिया होता है कब डज लगाते हैं और कब डू लगाते हैं। तो पहले कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, फिर आपको मैं ट्रांसलेट करके दिखाता हूँ। तो पहले छोटा एग्जाम्पल लेंगे, फिर धीरे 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 बड़ा एग्जाम्पल करते हुए बढ़ेंगे हम लोग आगे, ठीक है। तो पहले बेसिक फिर एडवांस। तो पहले बेसिक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे तुम खेलते हो, सिंपल एग्जाम्पल लेते हैं, तुम खेलते हो। तो आप बोलेंगे सर तुम खेलते हो अगर लिखते हैं तो ये तो अफर्मेटिव हो जाएगा। तो देखिए पहले हिंदी में मैं आपको सिखा रहा हूँ कि हिंदी में इंट्रोगेटिव में कैसे बदलते हैं। तो देखिए तुम खेलते हो, तुम खेलते हो, देखिए ये तो अफर्मेटिव हो गया। अब सर इसको इंट्रोगेटिव में कैसे बदले, तो इंट्रोगेटिव में बदलने के लिए आप क्या करिए, क्या को आप पहले लगा दीजिए तुमसे, यानी सब्जेक्ट से पहले आप क्या लगा दीजिए क्या। तो यहाँ पे आ गया आपका क्या और यहाँ पे लास्ट में आपको लगा देना है क्वेश्चन मार्क। बस आपका इंट्रोगेटिव हिंदी में बन गया। अब इंग्लिश में इसको बनाते हैं, इसी का इंग्लिश ट्रांसलेशन हम लोग यहाँ पे बनाते हैं। तो क्या हो जाएगा, देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे देखिए स्ट्रक्चर में क्या बताया जा रहा है, डू या डज में से एक का प्रयोग करना है। तो तुम यानी यू के साथ क्या लगता है, डू या डज। तो देखिए मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जब भी आपको दिखेगा क्या चीज, ही सी इट या सिंगुलर नेम दिखेगा तो इसके साथ क्या लगाते हैं हम लोग, डज का प्रयोग करते हैं, है ना। किसका प्रयोग करते हैं, डज का। तो देखिए यहाँ पे कहीं पे भी ही सी इट है क्या, नहीं है। इसका मतलब इसके साथ क्या लगेगा, डू लगेगा। इसलिए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि बाकी के साथ डू का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए यू है, तुम का इंग्लिश क्या होता है यू, और यहाँ पे यू है ही नहीं, यू है ही नहीं, यानी इसके साथ क्या लगेगा डू। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डू, तो हो जाएगा डू। उसके बाद तुम का इंग्लिश हो जाएगा यू, तो हो जाएगा do you. उसके बाद खेलने का इंग्लिश क्या होता है प्ले, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डू यू प्ले। तो देखिए कितना सिंपल था, बहुत लोगों ने बना भी लिया होगा, है ना, डू यू प्ले। ठीक है, क्लियर है। ये बेसिक एग्जांपल तो सबने कर लिया होगा। अब देखिए कुछ डज वाला एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे देखिए पहले सिंपल हिंदी लेते हैं। देखिए जैसे वह आ, सोचती है, वह सोचती है। अब देखिए पहले हिंदी में हम लोग इसको क्या करते हैं, इंट्रोगेटिव में बदलते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले फर्स्ट में क्या लगाते हैं, क्या, उसके बाद क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क, बस आपका इंट्रोगेटिव बन गया। अब चलिए इसको ट्रांसलेट भी कर लेते हैं, ट्रांसलेशन क्या बनेगा। तो देखिए वह है और ये लड़की के लिए यानी सी है, सी के साथ क्या लगाते हैं, डू या डज, तो डज लगाते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डज, उसके बाद यहाँ पे वह के लिए सी, डज सी, और सोचने का इंग्लिश क्या हो जाता है, थिंक, तो यहाँ पे हो जाएगा थिंक, तो डज सी थिंक। और क्वेश्चन मार्क लगाना ना भूले, अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाना भूल जाते हैं एग्जाम में तो फिर वहां पे आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिलेगा, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये तो क्लियर हो गया। आप थोड़ा बड़ा सेंटेंस लेते हैं, इससे थोड़ा एडवांस लेवल का सेंटेंस लेते हैं। तो देखिए कुछ बड़ा करते हैं, इसी सेंटेंस को थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। देखिए कैसे, तो क्या, क्या वह, क्या वह मेरे बारे में जानता है। देखिए कितना बड़ा सेंटेंस हो गया, क्या वह मेरे बारे में जानता है। अब चलिए इसको ट्रांसलेट करते हैं, ठीक है, चलिए करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, वह है, वह का हिंदी क्या होता है, ही या सी होता है, तो लास्ट में देखिए ता है, यानी ये लड़के के लिए यानी ही है, तो ही है, तो ही के साथ क्या लगता है, डू या डज। सबसे पहले यहाँ पे देखिए डू या डज में से आप किसी एक का प्रयोग करिएगा। तो यहाँ पे ही है, ही के साथ क्या आता है, डू या डज में से तो डज आता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डज, ठीक है। उसके बाद लड़का के लिए तो ही, डज ही, उसके बाद सोच जानना, तो जानना का क्या होता है, नो, तो does she know, does she know. के बारे का इंग्लिश मैंने आपको बताया था क्या होता है, अबाउट होता है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डज she know about. उसके बाद मेरे का इंग्लिश होता है मी, तो does she know about me. अब देखिए मैंने आपको बताया था ना कि इसको यस नो क्वेश्चन में बोला जाता है, ऐसा क्यों, तो देखिए इसका रीजन क्या है। जैसे देखिए अगर आपसे कोई पूछेगा डू यू प्ले, तो आप इसका आंसर क्या दीजिएगा, यस या नो। आप खेल रहे हैं या नहीं खेल रहे हैं, आप खेलते हैं या नहीं खेलते, इसका आंसर क्या दीजिएगा, यस या नो में। तो इसलिए इसका क्या नाम पड़ गया, यस नो क्वेश्चन पड़ गया। जैसे आप किसी से पूछेगा क्या वो मेरे बारे में जानता है, तो वो बंदा क्या आपको रिप्लाई देगा, अगर जानता होगा तो बोलेगा हाँ जानता है, या फिर नहीं जानता होगा तो बोलेगा नहीं जानता है, है ना। तो यस या नो में आंसर ज्यादातर इस क्वेश्चन का मिलता है, तो यहाँ पे इसलिए इसको यस नो क्वेश्चन के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपसे आप कोई पूछेगा कि यस नो क्वेश्चन किसको बोलते हैं, तो आप बोलिएगा इंट्रोगेटिव सेंटेंस को हम लोग यस नो क्वेश्चन के नाम से भी जानते हैं। ये तो समझ में आ गया। अब कुछ बच्चों को यहाँ पे डाउट आ रहा होगा, सर ये स्टेप आपने कैसे किया, तो देखिए सिंपली या तो आप स्ट्रक्चर को फॉलो करिए या फिर आप स्ट्रक्चर को फॉलो नहीं करना चाहते हैं तो बस आपको ये याद रखना है कि ही और सी के साथ क्या लगता है, डू या डज में से ये आपको कंफ्यूजन क्लियर होना चाहिए कि डू कब लगता है और डज कब लगता है। तो देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर के माध्यम से कैसे करते हैं पहले वो देखिए। तो देखिए यहाँ पे वह था, वह का ही होता है, ही के साथ डज लगाता है डज, उसके बाद सब्जेक्ट लगाता है, सब्जेक्ट यहाँ पे वह था तो ही, उसके बाद भी बनी, यानी आपको वर्ब खोजना है। तो वर्ब क्या जानना, जाना का इंग्लिश क्या था नो, उसके बाद ऑब्जेक्ट लगाना, तो ऑब्जेक्ट में ये जो बचा हुआ पार्ट आता है वो हो जाता है आपका ऑब्जेक्ट हो जाता है। तो ये क्या हो जाएगा, मेरे बारे क्या हो जाएगा, वो ऑब्जेक्ट हो जाएगा। एक और तरीका मैंने आपको बताया था, अभी वो अप्लाई करके देखते हैं। अगला क्वेश्चन मैं लेता हूँ, उसमें कॉन्सेप्ट जो है वो अप्लाई करता हूँ। तो देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, क्या तुम क्या तुम मेरे साथ क्या तुम मेरे साथ पटना जाते हो, क्या तुम मेरे साथ पटना जाते हो, ये एग्जाम्पल ले लिया। चलिए अब इसको ट्रांसलेट करते हैं। तो देखिए मैंने क्या बोला, सबसे पहले आपको डू या डज में से कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो यू के साथ क्या लगता है डू, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा डू। उसके बाद क्या करिए आप सब्जेक्ट, सबसे पहले देखिए आप क्या करिए इंट्रोगेटिव वाले में सबसे पहले डू डज में से जो लगेगा वो लगा दीजिए, फिर आप सब्जेक्ट लगा दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, आप सेंटेंस के एकदम अंत में चले जाइए, ठीक है, सेंटेंस के एकदम लास्ट में चले जाइए और देखिए कि क्या बोला जा रहा है। यहाँ पे देखिए सेंटेंस के अंत में आ गए और मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया कि लास्ट से हम लोग कहाँ जाते हैं, सेंटेंस की ओर जाते हैं ना, सेंटेंस के सब्जेक्ट की तरफ जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे जाता है यानी जाना, जाना का इंग्लिश क्या होता है गो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे गो, है ना। और जहाँ भी जाते हैं, यहाँ कहाँ जा रहे हैं, पटना जा रहे हैं, जहाँ भी जाता है टू लगा के, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू पटना, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे पटना, ठीक है, do you go to Patna. उसके बाद क्या है मेरे साथ, मेरे साथ का इंग्लिश क्या होता है विथ मी, है ना, विद मी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा do you go to Patna with me. तो देखिए कितना सिंपल था, मैंने ये बता रखा है मेरे साथ के साथ का इंग्लिश क्या होता है, के बिना का इंग्लिश क्या होता है, अबाउट का इंग्लिश क्या होता है, ये सब मैंने आपको बता रखा है। कहीं पे भी कुछ भी डाउट हो तो आप जाके मेरे प्रीवियस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। नहीं तो किसी का भी आप वीडियो देख लीजिएगा, आप बस सर्च करिएगा uses of with, uses of without, तो आपको पता चल जाएगा कि कब कहाँ पे कैसे प्रयोग करते हैं, ठीक है। और एग्जाम्पल लेते हैं, थोड़ा सा सेंटेंस को और बड़ा करते हैं। तो चलिए सेंटेंस को थोड़ा सा लंबा करते हैं, आप लोग भी कमेंट बॉक्स में ट्रांसलेट करके बताइएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए क्या क्या राम और मोहन, क्या राम और मोहन, क्या राम और मोहन तुम्हारे बारे में, तुम्हारे बारे में सोचते हैं? क्या राम और मोहन तुम्हारे बारे में सोचते हैं? तो चलिए इसको ट्रांसलेट करते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे ट्रांसलेट होगा। अब देखिए यहाँ पे राम एंड मोहन आ गया, दो नेम है, है ना, एंड के साथ जुड़ा हुआ है। तो मैंने आपको बताया था ये सिंगुलर नेम में काउंट नहीं होगा, यानी इसके साथ क्या लगेगा, डू लगेगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, डू। उसके बाद क्या आ जाएगा, जैसे है वैसे सब्जेक्ट को लिख दीजिए, do Ram and Mohan, sorry Mohan था तो डू राम एंड मोहन। उसके बाद मैंने क्या बोला, सेंटेंस के एकदम अंत में चले जाना। अंत में देखिए क्या है, अंत से शुरुआत की तरफ आते हैं। तो सोचना, सोचना का इंग्लिश क्या होता है, थिंक। तो do Ram and Mohan think, है ना, थिंक। उसके बाद देखिए बारे में, बारे में का इंग्लिश होता है अबाउट, तो यहाँ पे हो जाएगा अबाउट। उसके बाद देखिए तुम्हारे, तुम्हारे का इंग्लिश क्या होता है, यू, तो यहाँ पे यू आ गया। उसके बाद क्वेश्चन मार्क। देखिए do Ram and Mohan think about you. एक क्वेश्चन आप लोग को कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, क्या राम और मोहन तुम्हारे बारे में जानता है? इस क्वेश्चन को आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। आप लोग भी प्रैक्टिस करते रहिए साथ साथ, तभी आप लोग अच्छे से इंग्लिश बोल पाएंगे। ये तो क्लियर हो गया, यहाँ पे कोई भी डाउट नहीं होगा। इंट्रोगेटिव तो आप, आप लोग बना लीजिएगा। देखिए आप सेंटेंस को कितना भी बड़ा कर सकते हैं वो आपके हाथ में है, आपको जो मिल रहा है उसके साथ आप जोड़ते चले जाइए। जैसे देखिए, क्या राम और मोहन तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता है? देखिए थोड़ा सा ही सेंटेंस मैंने जोड़ा और देखिए कितना बड़ा हो गया। चलिए अब इसको हम लोग ट्रांसलेट करते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, उसके बाद मैं आपको इंट्रोगेटिव नेगेटिव पे ले चलूंगा। देखिए क्वेश्चन है आपका, क्या राम और मोहन, क्या राम और मोहन तुम्हारे बारे में, तुम्हारे बारे में सब कुछ जानता है, या फिर सब कुछ जानते हैं, क्योंकि एक से ज़्यादा हो गया, सब कुछ जानते हैं। अब चलिए इसको ट्रांसलेट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले वही डू या डज वाला कॉन्सेप्ट। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे दो नेम है, एंड से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डू, तो क्या हो जाएगा डू। उसके बाद Ram and Mohan, Ram and Mohan. उसके बाद कहाँ आना है आपको, सच, आ, मतलब सेंटेंस के सबसे अंत में आना है। तो सबसे अंत में क्या है, जानना, यानी जानते हैं। तो जानना का इंग्लिश क्या हो जाता है, नो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नो। तो do Ram and Mohan know. उसके बाद सब कुछ, सब कुछ का क्या होता है, एवरीथिंग। तो do Ram and Mohan know everything, ये भी मैंने बता रखा है एवरीथिंग का यूज, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, एवरीथिंग।
Do Ram and Mohan know everything, उसके बाद के बारे में, के बारे का इंग्लिश होता है अबाउट, यहाँ पे क्या हो जाएगा अबाउट। उसके बाद क्या होता है तुम्हारा, तुम्हारे का इंग्लिश क्या होता है यू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा यू। तो देखिए पूरा आपका बन के तैयार हो गया sentence, do Ram and Mohan know everything about you. I hope guys कि आप लोगों को यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं होगा और डाउट आना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बिल्कुल बेसिक से आपको मैंने यहाँ तक लाया हूँ, ठीक है, पूरा बेसिक से, कुछ भी नहीं आता था, मैं ऐसा मान के चला था और आपको मैंने यहाँ तक पहुँचा दिया। I hope कि आप लोग भी इतना लंबा सेंटेंस ट्रांसलेट कर पाते हैं। अगर कुछ भी डाउट है वन परसेंट भी, तो आप नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपको फिर से बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि मुझे सबको इंग्लिश सिखाना है।